नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके लिए लाया हूँ तीस ऐसे बेहतरीन फूलों के पौधे जो कि लाल कलर में रहते हैं। ये सब साल भर खिलने वाले फूल होते हैं और किसी एक सीज़न का मैं फूल सिलेक्ट नहीं किया हूँ और सब फूल लाल कलर में हैं और लाल कलर देखने में बहुत प्यारा लगता है दोस्तों। तो कौन सा सीज़न में ये सब खिलते हैं और इनका केयर भी कैसे करता हूँ, ये सब भी इस video में मैं बताऊँगा। और video में बहुत सुंदर सुंदर पौधे हैं जो कि साल भर फूल देते हैं दोस्तों। और कुछ कुछ क्लिप मेरा पुराना video से है तो video का क्वालिटी थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन देखिए सारे फूलों को मिला के एक video बनाना बहुत बड़ा बात है। और बहुत सारा वैरायटी वैरायटी का प्लांट आपको देखने को मिलेगा, Exotic Plant सब देखने को मिलेगा। सभी लाल कलर का अगर मैं फूल दिखाता तो साठ सत्तर पौधे हो जाते दोस्तों, लेकिन मैं सिलेक्टेड पौधा रखा हूँ और आशा करूँगा ये video आपको अच्छा लगेगा। और video अगर अच्छा लगता है तो आप लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों बहुत मेहनत से video बनाता हूँ और आपको अगर अच्छा लगता है तो आप कमेंट करते हैं और लाइक करते हैं तो मेरा हौसला अफजाई होता है। तो आइए देरी ना करते हुए video को शुरू करते हैं। पहला है दोस्तों हमारा थीटोनिया। थीटोनिया बहुत बढ़िया पौधा है और अभी खिला था आपका जुलाई अगस्त में, और ये गर्मी पसंद प्लांट रहता है और हाइट में फूल देता है। और ये Zinnia जैसा ही फूल आता है दोस्तों, प्योर Red Colour में, और इसका सीड के थ्रू ये प्रोपागेट होता है। और ये देखिए आपका बालसम, बालसम का Red Colour, और ये भी अभी खिलता है आपका जुलाई टू नवंबर। और इसके ऊपर भी मैं रिसेंटली video बनाया था और ये सब अभी खिल रहे हैं दोस्तों। बारिश का महीना वैसे भी अच्छा होता है और बहुत सारा फूल खिलते हैं अभी। और नेक्स्ट पौधा है हमारा गुलाब। गुलाब देखिए लाल कलर में, गुलाब को कौन भूल सकता है। ये लव का सिंबल रहता है और लाल कलर में गुलाब बहुत अट्रैक्टिव दिखता है। ये दोस्तों सॉसबेरी शो है, ये एक लाल कलर का गुलाब है। लाल कलर का गुलाब मेरे पास सात आठ वैरायटी है, लेकिन अभी ये खिला है तो इसीलिए इसको ही दिखा रहा हूँ। नेक्स्ट पौधा है हमारा दोस्तों फुरुस, इसे प्राइड ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। इसका लाल कलर देखिए, इसमें बहुत बढ़िया बढ़िया फूल आता है लाल कलर में गुच्छों में, और ये पत्ता इसका ब्लैक रहता है। तो नया वैरायटी है, हाइब्रिड है दोस्तों, और देखने में बहुत प्यारा है। लाल कलर बहुत अट्रैक्टिव लगता है ब्लैक कलर के पत्तों के ऊपर।
इसका भी flowering season June to August रहता है और इन तीन चार महीने में बहुत सारा खिलता है। नेक्स्ट है हमारा दोस्तों फायर क्रैकर। इसमें देखिए लाल कलर का फूल आता है और फूल नीचे झुका हुआ रहता है, बेल शेप में रहता है। तो ये भी बहुत बढ़िया पौधा है और ये मेरे पास नया है, बहुत दिन से मैं इसे ढूंढ रहा था। और ये दोस्तों ऑर्नामेंटल फोलिएज के लिए भी जाना जाता है, इसे फाउंटेन प्लांट भी बोलते हैं। ये देखिए आपका थ्रोनलेस मिली, ये यूफोरबिया जेलोर्डी, और ये कांटा नहीं होता है दोस्तों, लाल कलर में बहुत छोटा छोटा फूल देता है और बहुत सुंदर दिखता है। ये देखिए मुसेंडा का रेड, मुसेंडा का पिंक भी आता है, उसका वाइट आता है और ये रेड देखने में बहुत प्यारा लगता है दोस्तों। अभी गर्मियों में बहुत सारा ये फूल देता है, खासकर आपका समर में और रेनी सीजन में। ये देखिए आपका लाल मंदार, इसे Hibiscus बोलते हैं, गुड़हल बोलते हैं और लाल कलर देखिए बहुत अट्रैक्टिव लगता है। गुड़हल साल में किसी भी महीने में खिलने वाला पौधा है और ज़रूर लगाना चाहिए दोस्तों इसे। ये देखिए लाल कलर में गुलाब का और एक वैरायटी, ये जूलियो इग्लेसियस है और ये दोस्तों बहुत बढ़िया स्ट्राइप में रहता है, लाल कलर में बहुत प्यारा गुलाब है। और नेक्स्ट पौधा है हमारा जेमनो कैक्टस। ये देखिए लाल कलर में तीन फूल आया है और फूल भी देखने में बहुत बढ़िया दिखता है। ये दोस्तों आफ्टरनून को खिलता है और इवनिंग को बंद हो जाता है, ऐसे पाँच छः दिन चलता है और बहुत इजी टू केयर प्लांट है, कुछ भी मेंटेनेंस नहीं है और ये साल भर आपको फूल देता रहेगा, बहुत हैवी ब्लूमर है दोस्तों। नेक्स्ट पौधा है हमारा लांटना। लांटना का ये रेड वैरायटी दोस्तों बटरफ्लाई और हनीबी को अट्रैक्ट करता है और झाड़ीदार पौधा रहता है और ये इजी टू केयर है। और बटरफ्लाई देखिए अभी भी बैठा हुआ है और ये सब कलर ऐड करते हैं दोस्तों आपके गार्डन में, बहुत इजी टू केयर प्लांट है ये सब। और ये देखिए euphorbia milii, crown of thorns, इसे कांटेदार पौधा माना गया है दोस्तों और ये कांटा भी इसका बहुत बड़ा बड़ा रहता है और लाल कलर में इसमें फूल आता है, तो फूल क्लस्टर में आता है और बहुत बढ़िया से खिलता है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला फूल रहता है। ये देखिए आपका Poinsettia, Poinsettia का रेड है डॉटेड में और इसका प्योर रेड भी आता है, लेकिन ये डॉटेड था मेरे पास तो रेड में मैं इसको दिखाया हूँ आपको। और ये बहुत Exotic Plant है, बहुत कॉस्टली भी रहता है और फूल इसका बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला है, करीब ढाई तीन महीना तक रहता है। और इसका फूल जब आता है देखने लायक होता है दोस्तों, बाकी फूल आपके डाउन पड़ जाते हैं गार्डन के और ये बहुत दिन तक चलता है आपका। ये देखिए आपका पाउडर पफ, पाउडर पफ भी एक बहुत बढ़िया प्लांट है, पेरिनियल है, परमानेंट पौधा। और ये जितना पुराना होता है, जितना ब्रांच निकलता है उतना फूल देता है दोस्तों। ये देखिए लाल कलर में सब और पॉम-पॉम जैसा रहता है फूल सब और ये एक साथ बहुत सारा खिलता है स्प्रिंग में और रेनी सीजन में।
ये देखिए आपका Zinnia, Zinnia प्रोफ्यूजन और इसका Red Colour, रेड में दोस्तों बहुत वाइब्रेंट कलर लगता है Zinnia और एक साथ बहुत सारा फूल खिलता है और एक एक फूल आपका लास्टिंग करता है 20 से 25 दिन। और ये साइज में तो छोटा रहता है लेकिन मल्टीपेटल रहता है। नेक्स्ट है हमारा पैशन flower. पैशन flower का रेड देखिए, ये दोस्तों बहुत कम खिलता है, पर्पल ज़्यादा खिलता है, लेकिन ये जब भी खिलता है बहुत बढ़िया लगता है। इसे राखी बेल भी बोलते हैं और रेड आसानी से मिलता नहीं है। आइए नेक्स्ट पौधे की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पौधा है हमारा डालिया। डालिया का लाल कलर देखने लायक होता है और फूल का साइज भी रहता है आपका आ, सात से आठ इंच और दोस्तों बहुत पेटल रहता है इसमें। ये मेरा खिला था आपका दिसंबर में, दिसंबर जनवरी फरवरी बहुत बढ़िया करता है डालिया। और इसका बल्ब लेकिन मैं खो दिया हूँ, रोट हो गया बारिश में, तो इस साल फिर इसे ख़रीद के लाना पड़ेगा। ये देखिए गजेनिया, गजेनिया का लाल कलर है, लाल कलर में ब्लैक स्ट्राइप है दोस्तों और बहुत सुंदर सुंदर फूल देता है। गजेनिया सीड से भी होता है और डिवाइड से भी प्रोपागेट होता है और ये समर में बहुत बढ़िया खिलता है, स्प्रिंग टू समर, और अभी विंटर में भी खिलेगा। तो ये ऑल सीजन वाला गजेनिया है। और यहाँ पे देखिए पिटूनिया, पिटूनिया दोस्तों विंटर फ्लावर माना गया है और ये मेरा जो खिला था ये आपका है जनवरी का। जनवरी में लाल पिटूनिया देखिए और स्ट्राइप आया है इसका वाइट, तो ये गमला भर के फूल देता है। ये देखिए आपका गुलदाउदी, गुलदाउदी भी आपका विंटर में खिलने वाला पौधा है और विंटर में बहुत बढ़िया चलता है। इसे लगाया जाता है दोस्तों आपका सितंबर अक्टूबर में और खिलता है आपका दिसंबर जनवरी में। तो गुलदाउदी बहुत बढ़िया चॉइस है। इसका बहुत सारा लाल था लेकिन ये वाला मैं आपको दिखाया हूँ। ये देखिए एडेनियम, एडेनियम का लाल वैरायटी, इसका मेरे पास छः सात लाल कलर का है, लेकिन ये सिंगल पेटल मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये मेरा फेवरेट है। ये सिंगल पेटल रहता है लेकिन फूल ज़्यादा देता है दोस्तों और फूल भी देखने लायक और रहता है, एज सब ब्लैक रहता है और प्योर Red Colour में। इसको डिजर्ट रोज़ भी बोलते हैं क्योंकि गुलाब से भी ये कम नहीं होता है दोस्तों। और सर्दियाँ छोड़ देंगे तो बाकी सारे सीजन ये आपको फूल देगा। ये देखिए आपका कलांचो, मेरा सबसे फेवरेट, और कलांचो देखने लायक होता है दोस्तों, खासकर आपका दिसंबर जनवरी में बहुत सारा खिलता है और मैं बहुत सारा लगाता हूँ। छोटा-छोटा गमला चाहिए इसको लगाने के लिए, लेकिन फूल बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला है दोस्तों। नेक्स्ट और एक मेरा फेवरेट है लिलियम। लिलियम का देखिए सब कलर था लेकिन रेड मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत वाइब्रेंट कलर था और देखने में फूल सब बहुत बढ़िया लगते हैं, प्लास्टिक जैसा ही लगते हैं और फूल का साइज भी काफ़ी अच्छा रहता है दोस्तों।
लेकिन लास्टिंग थोड़ा नहीं रहता है इनका, लेकिन जब भी खिलते हैं देखने लायक होते हैं। ये देखिए एक्जोरा, एक्जोरा को कौन भूल सकता है, ये तो बहुत कॉमन प्लांट है और पॉपुलर है। इसका बहुत सारा कलर आता है, लेकिन रेड बहुत बढ़िया लगता है। ये मेरा ओल्ड क्लिप से है तो वीडियो का रिजोल्यूशन थोड़ा कम हो सकता है। तो देखिए मिनी वैरायटी है और इसका बड़ा भी आता है। ये बहुत प्यारा प्यारा फूल देता है दोस्तों, और फूल भी क्लस्टर में आता है, लॉन्ग लास्टिंग वाला रहता है और बिगनर्स भी लगा सकता है इसे, इजी टू केयर प्लांट है। और ये देखिए आपका अमारिलिस, अमारिलिस आपका बहुत बढ़िया रहता है, बल्ब से ग्रो होता है और ये मल्टीपेटल रहता है दोस्तों, रोजी अमारिलिस बोलते हैं इसको। और आपको लोटस जैसा ही ये दिखेगा और ये आपका खिलता है मार्च अप्रैल में। तो जब स्प्रिंग टू समर आता है दोस्तों, ये ज़ोरदार फ्लावरिंग करता है और फूल भी देखने लायक होता है, बहुत बड़ा बड़ा फूल रहता है। ये देखिए ये बल्ब से ऐसे स्पाइक आता है और वहाँ से दोस्तों फूल आता है इसका। तो ये आपका समर कलेक्शन में रहना चाहिए अमारिलिस। नेक्स्ट पौधे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है मेरा और एक फेवरेट जारबेरा। जारबेरा दोस्तों ये टिश्यू कल्चर वाला है और लाल कलर में बहुत सुंदर सुंदर फूल देता है। जारबेरा का वैसे हर कलर आता है, लेकिन लाल देखने लायक होता है। सेंटर इसका ब्लैक है देखिए, और फूल भी लॉन्ग लास्टिंग वाला है, बीस पच्चीस दिन तक जाता है दोस्तों आपका विंटर में। और ये पिंकिश रेड है, लेकिन ये वाला देखिए ये प्योर रेड में है और फूल का साइज भी कम नहीं है, तो एक के बाद एक ये फूल देता रहता है और ये थोड़ा सेंसिटिव रहता है, इसे बिगनर्स नहीं बचा सकते हैं दोस्तों, बहुत केयर करना पड़ता है जारबेरा का। और ये देखिए और एक Exotic Plant है Anthurium. Anthurium का रेड वैरायटी, ये पूरा प्लास्टिक जैसा आपको दिखेगा और इसमें लाल कलर का फूल आता है और ये फूल एक बार आ जाए तो दोस्तों एक डेढ़ महीने के ऊपर चलता है। और इसका पत्ता भी बहुत शाइनी लीव्स रहता है और हार्ड रहता है और देखेंगे तो ये प्लास्टिक जैसा ही आपको दिखेगा और प्लांट इनडायरेक्ट लाइट में चलता है दोस्तों। और इसका केयर थोड़ा अलग है, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ इसके केयर के ऊपर। और ये हर एक कलर में आता है, लेकिन रेड जो होता है देखने लायक होता है दोस्तों। इसका प्राइस भी बहुत हाई रहता है और ये परमानेंट पौधा है, अगर आपके क्लाइमेट में ये सूट कर गया तो सालों साल चलेगा और इसे डिवाइड से आप बहुत सारा बना सकते हो, लेकिन ग्रोथ भी इसका बहुत स्लो है, स्लो ग्रोथ प्लांट है और फूल बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला है। तो Anthurium एक बहुत बढ़िया पौधा है, लेकिन कॉस्टली रहता है, इसीलिए सब लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और बिगिनर्स के लिए ये नहीं है दोस्तों। ये आप अगर gardening कर चुके हैं चार पाँच साल तो इसे आपको लाना चाहिए। तो बिगिनर्स इसे नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो केयर नहीं कर सकेंगे। और इसका फूल ना भी खिले तो फोलिएज देखिए कितना शाइनी है, बहुत बढ़िया लगता है।
आइए नेक्स्ट पौधे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पौधा है हमारा मांडाविला। मांडाविला का Red Colour, ये भी बिगिनर्स के लिए नहीं है, देखने में बहुत प्यारा है लेकिन थोड़ा सेंसिटिव रहता है दोस्तों। अभी आप ख़रीद के ला सकते हैं, आराम से ये चलेगा आपका मार्च अप्रैल तक। समर में थोड़ा इसको छुपाना पड़ता है और मॉइस्ट रखना पड़ता है दोस्तों। ये फूल बहुत बढ़िया बढ़िया देता है, फूल भी लॉन्ग लास्टिंग वाला रहता है और मेन बात है एक के बाद एक खिलता रहता है दोस्तों। तो वाइट आप लगाइए अगर बिगिनर्स हैं तो वाइट की तरफ जा सकते हैं, लेकिन रेड देखिए, रेड जैसा कोई नहीं है दोस्तों। रेड बहुत अट्रैक्टिव दिखता है और एक के बाद एक आपको फूल देता रहेगा ये। और प्लांट आपका जितना पुराना रहता है उतना फूल आता है, जितना ब्रांच निकलता है। और ये वाइन होता है, इसे सपोर्ट चाहिए। और नेक्स्ट पौधा है हमारा देखिए लाल Allamanda। Allamanda भी ये नया निकला है और बहुत प्यारा लगा मुझे। ये दोस्तों एक के बाद एक फूल देता रहेगा। अभी आपका बारिश में बहुत बढ़िया खिलता है, बहुत तेज़ी से बढ़ता है। और इसके केयर के ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ और इसका हर एक कलर आता है, लेकिन रेड अभी नया निकला है और हर सभी के पास होगा नहीं ये। नेक्स्ट है हमारा मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड का ये देखिए लाल कलर, फ्रेंच मैरीगोल्ड है और ये विंटर में खिला था आपका जनवरी में और बहुत शॉर्ट हाइट में फूल देता है और फूल भी रहता है दोस्तों लॉन्ग लास्टिंग वाला। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं और एक नए टॉपिक में कुछ नए पौधों के साथ, कुछ नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।